नमस्कार, कार्यक्रम जीवन शैली में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ विश्वबन्धु पाण्डेय। आज हम हमारी संस्कृति, आस्था, विश्वास और परंपराओं के साथ गहराई से जुड़े विषय जीवन शैली में चातुर्मास के महत्व पर बातचीत करेंगे। चातुर्मास क्या है, किस तरह हमारी आस्थाओं से जुड़ा है, इसका महत्व क्या है, जीवन शैली को किस तरह से प्रभावित करता है, आदि आदि कुछ ऐसे प्रश्न हैं जिनके बारे में हर किसी को जानने की उत्सुकता रहती है। इन्हीं सब बातों के बारे में जानकारी प्रदान करने के लिए हमारे साथ आचार्य बिपिन जोशी जी स्टूडियो में उपस्थित हैं। आइए आपकी उनसे मुलाकात कराते हैं। जोशी जी, आपका doordarshan उत्तराखंड के स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद पांडे जी, आपको भी बहुत बहुत मंगल कामनाएं, शुभकामनाएं पूरे दूरदर्शन परिवार को।
जी आचार्य जी, आज हम चातुर्मास पर बातचीत कर रहे हैं।
जी।
व्रत, भक्ति और शुकर्म, शुभ कर्म के ये जो चार महीने हैं, इस पर हम खास तौर से आज अपने इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले तो हम आपके माध्यम से जानना चाहेंगे कि चातुर्मास क्या है, या हम कह सकते हैं कि चौमासा क्या है, इसका क्या महत्व है। जी।
जी देखिए, हमारी सनातन परंपरा में जो हमारी प्राचीन ऋषि मुनि परंपरा है, इसमें हमारे ऋषि मुनियों ने पहले से ही जीवन जीने की ऐसी एक आदर्श पद्धति बनाई हुई है जो वे ऑफ लाइफ है।
जी।
आज जैसा कि कार्यक्रम का नाम भी जीवन शैली है, कहीं ना कहीं हम लोग आज परेशान हैं तो उस परेशानी का कारण ये है कि हमने अपनी जीवन शैली को बिगाड़ दिया है। चाहे उठने का टाइम हो, चाहे सोने का टाइम हो, चाहे भोजन का टाइम हो, चाहे पूजन का टाइम हो, तो एक दिनचर्या और एक अनुशासन के साथ और एक आध्यात्मिक अनुशासन के साथ जब हम जीवन जीते हैं तो तब जो है ये जीवन हमारा जो है सही अर्थों में हम सही तरीके से जीवन जी पाते हैं।
जी।
तो यहाँ पे जो चातुर्मास है, आपने देखा होगा हमारे वहाँ प्राचीन काल से ही ऋषि मुनि परंपरा रही है। चातुर्मास में हमारे संत जो है, हमारे जो बड़े-बड़े मठाधीश हैं, जो विद्वान हैं, वो लोग एक, एक ही जगह पे अपना चातुर्मास करते हैं।
जी।
और चातुर्मास जो आरंभ होता है देव शयनी एकादशी से लेकर के देव उठनी एकादशी तक।
जी।
इस बार जो है आपका 29 जून को देवशयनी एकादशी थी और आपका 23 नवंबर तक जो है चातुर्मास का जो ये चार महीने का जो कालखंड है ये रहेगा। और इन चार महीने के कालखंड को ही चातुर्मास कहते हैं।
जी।
और इन चार महीने के कालखंड में आपको मालूम होगा कि कोई भी बड़ा शुभ कार्य, जैसे मान लीजिए हमने शुभ विवाह करना है, यज्ञोपवीत संस्कार करना है, अथवा कोई भी बड़ा कोई नए नए घर का हमने मान लीजिएगा नवनिर्माण करना है, इस तरीके से बहुत सी चीज़ें जो है उस समय देशकाल परिस्थिति के अनुसार जो है हमारे ऋषि मुनियों ने उन पे रोक लगाई थी और उनको करने का जो है शास्त्रीय तरीके से विधान नहीं है।
जी। जी। आचार्य जी, जैसे कि आपने कहा देव शयनी एकादशी से ये शुरू होता है चातुर्मास, और देव उत्थानी या कह सकते हैं देव उठनी एकादशी में समाप्त हो जाता है।
जी। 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 हाँ। जी।
इसमें आपके माध्यम से हम ये भी जानना चाहेंगे कौन-कौन से महीने इसमें आते हैं चातुर्मास में?
जी।
जी।
देखिए ये जो है आपका श्रावण हो गया है ना, जैसे आषाढ़ शुक्ल पक्ष से ये शुभारंभ हो जाता है, श्रावण भाद्रपद है ना, और आपका सावन भादो क्वार कार्तिक तक जो है ये रहता है।
जी। बिल्कुल। जी। जी।
और इसमें जो है अनेक इस बीच में पर्वकाल आते हैं, अनेक इसमें जो है बीच में जैसे आपने देखा इस बार दो महीने का तो श्रावण मास ही है, एक इसमें अधिक मास भी जुड़ा हुआ है और एक महीने का जो पारंपरिक तरीके से श्रावण मास है तो ये भी इसमें आ जाता है।
जी।
और रक्षाबंधन, कृष्ण जन्माष्टमी आदि बड़े त्यौहार भी इसमें आएंगे और दीपोत्सव पाँच दिन का दीपावली का त्यौहार भी इसी में आ जाता है।
जी।
तो एक बड़ी पर्वों की इसमें श्रृंखला है और उस पर्वों की श्रृंखला में भी हर पर्व को हम विधि विधान से पूरे पूजा पाठ पद्धति जो हमारा शास्त्रीय तरीका है उस तरीके से करते हैं, लेकिन सिर्फ जो शादी ब्याह आदि जो ऐसे बड़े कार्य हैं इनको इसमें करना निषेध रहता है।
बिल्कुल। जी। जी। आचार्य जी, वर्ष भर बारह महीने होते हैं, लेकिन चार महीनों को ही खास तौर से चातुर्मास कहा जाता है, तो इन्हें चातुर्मास और चौम चौमासा क्यों कहा जाता है?
जी जी। जी, ये देखिए इस चातुर्मास जैसा कि मैंने कहा चूंकि चार महीने उसमें आ रहे हैं इसलिए इसको चातुर्मास बोलते हैं या चौमासा इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि देखिए हमारे ऋषि मुनि जो है हमारे वहाँ जो भी पद्धतियाँ बनी हैं या जो भी तरीका है उसके पीछे कहीं ना कहीं भौगोलिक और आपके जो मौसम संबंधी कारण भी हैं।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल। जी। बिल्कुल सही कहा।
इन चार महीनों में आपको मालूम है कि लगभग तीन महीने तो बरसात के बरसात का टाइम है।
जी।
तो प्राचीन काल में क्या होता था, उस समय ना तो पुल होते थे और ना बहुत ज़्यादा और साधन थे इधर उधर जाने के, तो उन लोगों ने इसलिए एक ही जगह पर रुकने का निश्चय किया। अच्छा, बरसात में भीगने का भी डर था, स्वास्थ्य भी खराब हो जाता, तो इन तमाम कारणों से जो है ये चातुर्मास को संतों ने निश्चय किया कि हम एक जगह रुकेंगे, एक जगह रुक करके जो है पूजा अनुष्ठान, ध्यान और उसके अलावा योग आदि के लिए, साधना के लिए ये चार महीने बहुत सर्वोत्तम महीने माने जाते हैं। और उसके अलावा चातुर्मास में जैसे आपने मैंने कहा शादी ब्याह आदि में तो रोक है, लेकिन इस समय कथा, पुराण, भजन, कीर्तन, जप, तप, इसको करने का बहुत बड़ा महत्व है।
जी।
तो इसलिए हमें इन सब चीज़ों को इसमें करना चाहिए और अपने आप में ये साधना के चार ऐसे महीने हैं जो हमें पूरे जीवन को एक दिशा दे सकते हैं और जब सही दिशा होती है तो हमारी दशा स्वयं ठीक हो जाती है।
जी। और निश्चित रूप से ये हमारी जो जीवन शैली है इसे बहुत ही व्यापक ढंग से प्रभावित करते हैं। नियम, संयम, पूजा अर्चना, शुभ कार्य हम इसमें, हालांकि जो धार्मिक कार्य हैं वो हम इसमें करें, पूजा को करें, आस्था में रहें। आचार्य जी, चातुर्मास में कुछ विशेष नियम होते हैं क्या?
जी।
क्या इसके विशेष नियम हैं? किस तरह से हमें इन चार महीनों में अपनी जीवन शैली को रखना चाहिए, अपने जीवन को किस ढंग से जीना चाहिए?
जी देखिए, चातुर्मास में या जैसे चातुर्मास से हम उसको आरंभ करें और फिर उसको जीवन शैली का हम अंग ही बना लें। देखिए, एक तो क्या है कि हमें सूर्योदय से पहले उठ जाना चाहिए।
जी।
दूसरा, हमको नित्य क्रिया से निवृत्त होकर के स्नान आदि करके हमको नित्य प्रातःकाल योगाभ्यास करना चाहिए, ध्यान करना चाहिए और उसके अलावा जो है फिर अपनी जो पूजा पद्धति वगैरह हमारी है उस पूजा पाठ को हमें करना चाहिए। और जैसे अभी वर्तमान में अभी श्रावण मास चल रहा है, भगवान शिव को समर्पित ये मास है और शिव का अर्थ ही कल्याणकारी है।
जी।
भगवान शिव पंचदेवों में प्रधान देवता हैं, पूरे विश्व को खजाने बांटते हैं, लेकिन खुद जो है बहुत सादगी के साथ रहते हैं। शमशान में उनका वास है, बभूत वो अपने शरीर में धारण करते हैं, गले में उनके नाग लपेटे हुए हैं और सबको खजाने बांटते हैं, लेकिन बहुत सादगी का उनका जीवन है। तो उनकी प्रासंगिकता आज के समय में और बढ़ जाती है। तो हम नियमित रूप से जैसा मैंने कहा, और हम भोजन हल्का करें।
जी।
और देखिए होता क्या है, जो सुबह का हमारा भोजन है वो हमारा बिल्कुल हल्का होना चाहिए, ठीक होना चाहिए। दिन का हम भोजन एकदम भरपूर भरपेट भोजन करें, लेकिन जो रात्रि का सायंकालीन जो हमारा भोजन है वो हल्का होना चाहिए, क्योंकि हम लोग इसका उल्टा करते हैं। लोग क्या करते हैं कि दिन का और सुबह का भोजन तो उतना सही ढंग से नहीं ले पाते और रात को खूब ठूस ठूस करके जो है वो भोजन करते हैं और उसका दुष्परिणाम क्या होता है, हमारा शरीर बेडौल हो जाता है और हम फिर भोजन करा तुरंत हम सो जाते हैं, क्योंकि आज आदमी के अंदर इतनी व्यस्तता है, इस प्रकार का उसकी जीवनचर्या है कि उसके पास इतना समय नहीं होता कि वो जो है आपका उसके बाद, क्योंकि भोजन और शयन के बीच में भी जो शास्त्रीय तरीका है वो तो ये है कि हमें जी आपके जैसे सायंकाल में हमने पूजा अर्चना आरती के बाद भोजन कर लेना चाहिए और उसके बाद भोजन और शयन के बीच में भी दो तीन घंटे का अंतराल होना चाहिए, जो नियम के अनुसार है।
बिल्कुल। जी बिल्कुल।
अगर इतना ना भी हो पाए तो कम से कम एक घंटे का अंतराल तो बहुत ज़रूरी है भोजन और शयन के बीच में।
जी।
और दूसरा, हम जैसे भोजन के साथ जब बहुत ज़्यादा पानी पी लेते हैं और कई लोग तो लोटा लोटा पानी पी जाते हैं, तो वो भी अच्छा नहीं है। भोजन के समय हमें पानी तो रखना चाहिए।
जी।
मान लीजिए कोई भी ग्रास अगर हमारे गले में अटक जाता है या कोई ऐसी समस्या होती है तो उसमें तो ज़रूरी है, क्योंकि वो भी एक बहुत ज़रूरी। लेकिन भोजन आधे घंटे बाद या एक घंटे बाद अगर हम भोजन के करें, जो पानी है, पानी का सेवन जो है वो ज़्यादा अच्छा माना जाता है, वो योग की दृष्टि से भी और अध्यात्म की दृष्टि से भी।
जी। जी।
और आपने बात जीवन शैली की की है, किस तरीके से हम जीवन शैली करें, तो इसमें हम हफ्ते में कम से कम एक व्रत जरूर लें।
जी।
और अगर आजकल जैसे श्रावण मास चल रहा है तो श्रावण मास में तो हम हर सोमवार का व्रत ले लें। और उसके अलावा जो अभी आपने देखा होगा जो इस श्रावण मास की जो मास शिवरात्रि है, अभी अभी जो है परसों गई है, तो हम शिवरात्रि का व्रत ले सकते हैं।
जी।
और उसके अलावा अगर मान लीजिए कुछ लोग पूरे महीने में भी नित्य व्रत का भी अभ्यास करते हैं और ये भी बहुत अच्छा है।
जी।
तो इस तरीके से अपनी एक ठीक दिनचर्या हो। फिर ऐसे ही जैसे मैंने आपको बताया, हमारा अध्ययन, पठन पाठन, मनोरंजन और संग, सत्संग जिसको हम बोलते हैं, तो अच्छा रहे।
जी।
हम अच्छे विचार अपने अंदर, हमारे अंदर अच्छे विचार हम अपने अंदर उत्पन्न करें और अच्छे लोगों की संगत करें।
जी।
और दूसरा कुछ न कुछ हम ऐसा कार्य करें, जैसे ये मास जो है, ये जो चौमासा है, चातुर्मास है, ये प्रकृति का भी मास है, प्रकृति को समर्पित मास है।
जी। बिल्कुल।
अभी आपने देखा होगा हमारा कल लोक पर्व हरेला देवभूमि उत्तराखंड में पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाया गया और अब पूरे अगले एक माह तक जो है ये हरेला अभियान पूरे राज्य में और बाहर भी पूरे देश में, विश्व में भी अब जो है मनाया जाता है। तो प्रकृति जो है ना, ये ईश्वर का ही एक स्वरूप है।
बिल्कुल।
ईश्वर का अगर हमें वास देखना है तो इस प्रकृति में हम देख सकते हैं। तो इस प्रकृति में जितनी भी चीज़ें हैं, कई बार जो पश्चिम के लोग हैं या जो लोग जो है सनातन को टारगेट करते हैं, वो लोग मजाक हमारी बनाया करते थे कि देखो जी यहाँ तो प्रकृति की पूजा होती है, पेड़ को ये पूजते हैं, नदियों को ये पूजते हैं।
जी।
तो उसके पीछे हमारे जो ऋषि मुनि हैं ना, वो बहुत बड़े वैज्ञानिक रहे हैं। उन्होंने प्रकृति को पूजने का, अगर पेड़ों को पूजने का मतलब क्या था, हमारे वहाँ देखिए पीपल की पूजा की जाती है, पीपल ऑक्सीजन देता है ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, आप जानते हैं।
जी।
और दूसरा जो है, जिसको हम पूजते हैं उसको हम काटेंगे नहीं, उसको नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। तो उसके पीछे जो मंतव्य था, मंतव्य ये था कि हम लोग जो है अगर पेड़, प्रकृति की पूजा करें, पेड़ों को अनायास ना काटें।
जी।
अब लोग क्या करते हैं, आज पीपल का पेड़ है, उसके चारों तरफ सीमेंट से उसे पूरा बंद कर देते हैं, वहाँ धूप अगरबत्ती वगैरह जला करके पेड़ को नुकसान करने लग जाते हैं। आप पूजा करिए, धूप बत्ती भी करिए, लेकिन दूर से उसको, उसका जो प्राकृतिक स्वरूप है उसको हमें नष्ट नहीं करना है।
जी। बिल्कुल, उसका प्राकृतिक स्वरूप बन, बनाए रखें।
हाँ, अब नदियां हैं, नदियां हमारे वहाँ देखो, नदियों को पूजने की परंपरा रही है।
जी। जी।
आपने देखा होगा जो गंगा यमुना जैसी जो बड़ी नदियां हैं, इनकी तो पूजा की जाती है, लेकिन गांव में भी जो हमारे जो कूप हैं, जो पहाड़ों में नौले हैं या जहाँ जल स्रोत हैं और जो आपकी वहाँ की जो स्थानीय नदियाँ हैं, उनको पूजने की परंपरा रही है।
बिल्कुल।
और वहाँ जो भी कई ऐसे त्यौहार हैं जो नदियों में ही मनाए जाते हैं, नदियों के तटों पे मनाए जाते हैं। और नदी को पूजने का मतलब क्या है? नदी को पूजने का मतलब ये है कि हम लोग वहाँ गंदगी ना डालें, उसको साफ सुथरा रखें। तो ये सब चीज़ें हमारे वहाँ जो प्रकृति पूजा है वो भी इस चौमासे में, इस चतुर्मास में जो है हम संकल्प लेते हैं। और इस चौमास चौमासे में, इस चतुर्मास में जो है हमें खूब संख्या में पेड़ लगाने चाहिए, हरियाली इस प्रकृति में बिखेरनी चाहिए।
जी।
और पेड़ हम लगाएं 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 ही लगाएं, लेकिन उसके साथ साथ जो पहले सालों में हमने जो पेड़ लगाए हैं उन पेड़ों को भी हम देखें। हमने जो पिछले साल, हाँ हाँ
निश्चित रूप से आचार्य जी हमें पर्यावरण का संदेश भी देना चाहिए और जिस ढंग से इसमें धार्मिक अनुष्ठान तो होते ही हैं, व्रत भी होते हैं, तो चौमासे के अंतर्गत जो ये चातुर्मास है इसमें नियम संयम और यही तो जीवन शैली है।
जी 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 बिल्कुल।
अगर जीवन शैली को व्यवस्थित करना है तो हमें इसी के अनुकूल जीना चाहिए। हम खान पान की बात कर रहे थे आचार्य जी, तो इसमें आपने जैसे कि कहा कि कुछ नियम हैं, ज़रूर हैं, उन्हें हमें रखना चाहिए, अपने जीवन में नियम को बनाए रखना चाहिए।
जी। जी। जी।
तो खान पान में खास तौर से किन चीज़ों से परहेज करना चाहिए इन चार महीनों में?
जी। देखिए, हमारे वहाँ जो आ, सनातन पद्धति है, सनातन पद्धति में सात्विक भोजन की बात कही गई है और सात्विकता हमारे वहाँ हमेशा भोजन का एक प्रमुख अंग है।
जी। जी। जी।
हमारे वहाँ मांसाहार, हमारे वहाँ किसी भी प्रकार का व्यसन, नशा आदि जो है उससे मुक्त रहने के लिए कहा गया है।
जी।
और जैसे मैं अभी हमने दो तीन साल पहले अभियान चलाया था ये कांवड़ यात्रा पे, जैसे आपने देखा होगा इसी चातुर्मास में ही कांवड़ यात्रा चलती है और उसमें हमारे जो ये कांवड़ यात्री हैं, जो लोग पूरे विश्व में जो है एक भगवान शिव की पूजा की अलग जगह आते हैं, तो उसमें से एक तबका ऐसा होता है जो नशा आदि करता है और उससे क्या होता है कि पूरी कांवड़ यात्रा बदनाम होती है।
जी। बिल्कुल, श्रावण के महीने। जी। जी।
आपने देखा होगा नकारात्मक चीजें ज्यादा प्रचारित प्रसारित होती हैं और लोग उसको टारगेट करते हैं।
बिल्कुल। जी। जी।
तो हमने उसमें एक हमने नारा दिया था, बोल बम छोड़ भंग, कांवड़ यात्री की क्या पहचान, ना नशा ना गुस्सा ना धूम्रपान।
जी। बिल्कुल।
तो इसी तरीके से ये चातुर्मास भी एक ऐसा मास है, यहाँ पे हम अगर मान लीजिए किसी प्रकार का कोई व्यसन करते हैं, किसी प्रकार का हमारे खान पान में मांसाहार आदि है, तो इसको छोड़ने का भी ये कालखंड है। इस समय हम लोग संकल्प लें। और क्योंकि देखिए प्रकृति ने इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें बना रखी हैं और आपने देखा भी होगा, अब तो वैज्ञानिक लोग, अब चूंकि हमारा सनातन तो विज्ञान से बहुत बड़ा है, बहुत आगे है, लेकिन चूंकि अब हम उस चीज़ को मानते हैं जो विज्ञान की कसौटी में भी खरा उतरता है।
जी।
आपने देखा होगा आ, आज ये पता चला है कि मांसाहार से कितनी प्रकार की बीमारियां लोगों को हो रही है।
बिल्कुल।
जी।
तो अब पहले आदमी मांसाहार क्यों करता था? उस समय अनाज नहीं पैदा होता था, जंगलों में रहता था और उस समय चूंकि जो चीज़ें जंगलों में होती थी, आपने देखा होगा जैसे बलि प्रथा आदि जो कुप्रथाएं हैं, ये भी उस समय क्यों चली? क्योंकि उस समय आदमी अनाज वगैरह उत्पादन नहीं करता था, जंगलों में रहता था, जो खाता था उसी को जो है वो वहाँ पे भोग आगे भी लगा दिया करता था।
जी।
तो कहने का भाव यह है कि हम यहाँ पे हम मांसाहार छोड़ें, लहसुन प्याज आदि इस समय चार महीने लोग जो है उसका बिल्कुल सेवन नहीं करते हैं।
बिल्कुल।
और और टाइम में लोग औषधि के रूप में, क्योंकि देखो जैसे मान लीजिए लहसुन आदि औषधि के रूप में भी, क्योंकि आयुर्वेद के हिसाब से वो औषधि भी है तो उस रूप में कहीं पर उसकी उपयोगिता है तो उसको कर सकते हैं।
जी।
लेकिन एक अनुपात में सब चीज़ें जायज़ हो जाती हैं और किसी भी चीज़ का जब अनुपात बिगड़ता है तो अनुपात हमारे लिए जो है दुखदाई हो जाता है।
निश्चित रूप से बहुत सी ऐसी सामग्री हैं, ऐसे पदार्थ हैं जिनका निषेध किया गया है, जैसे प्याज, लहसुन, उड़द की दाल खास तौर से कार्तिक के महीने में वर्जित की गई है।
जी। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
जी। आचार्य जी, ये देखा गया है कि श्रावण के महीने जो होता है, श्रावण का मास होता है, या चातुर्मासों में से एक बहुत ही महत्वपूर्ण जो महीना है वो श्रावण का महीना है और इस महीने में कांवड़ यात्रा जो है वो चलती है। साल भर में जब ये श्रावण का मास आता है तो लोग काफ़ी उत्साहित होते हैं भगवान शिव के अभिषेक के।
जी। जी।
तो भगवान शिव की पूजा क्यों खास तौर से श्रावण के महीने में की जाती है, इसके पीछे क्या कारण है?
जी। देखिए, भगवान शिव जो है ना, शिव देवाधिदेव महादेव जो है पंचदेव में प्रधान देवता हैं।
जी। जी।
ऋषि मुनि ही नहीं, गंधर्व और राक्षस, किन्नर आदि सब उनकी पूजा करते हैं। सादगी और सरलता की प्रतिमूर्ति है।
जी।
और भगवान चूंकि श्री हरि विष्णु, मैंने कहा इस समय चातुर्मास में जो है वो क्षीर सागर में शेष सैया पे विराजमान हो जाते हैं, वो शयन कर कर रहे होते हैं।
जी।
और उस भगवान शिव की पूजा इस समय जो है सबसे महत्वपूर्ण हो जाती है श्रावण मास में। और श्रावण मास में शिव पूजा का इतना महत्व है, अगर किसी कारण से हम वर्ष भर पूजा ज़्यादा नहीं कर पाते हैं और उतना नियमित रूप से एक विस्तार के साथ व्रत आदि नहीं कर पाते हैं, अगर हम इस मास में भगवान शंकर की पूजा करें, और भगवान शंकर कितने भोले और सरल हैं, उनको एक लोटा जल और बेल पत्र चढ़ाने से जो है प्रसन्न हो जाते हैं।
जी।
सरलता और सादगी की भी प्रतिमूर्ति है। देखिए, हमारे वहाँ बार बार लोग आरोप लगाते हैं कि देखिए सनातन में जो है यहाँ पे जो वर्ण व्यवस्था है, जो जाति व्यवस्था है, उसमें जो है भगवान की पूजा में भी जो है ये सब किया जाता है। लेकिन अनादिकाल से भगवान शिव एक ऐसे देवता हैं, शिवलिंग पे एक तो सभी देवी देवताओं की पूजा हो सकती है, दूसरा, शिवलिंग की पूजा सब लोग कर सकते हैं।
जी।
वहां पे ये नहीं है कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य या शूद्र, ये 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 चीजें कुछ हैं ही नहीं।
जी।
ये तो उस समय ये सब जो व्यवस्था बनाई गई थी, कहीं ना कहीं जो लोग जिस हिसाब से कार्य कर रहे थे उस हिसाब से ये व्यवस्थाएं बनाई गई थी और सब लोगों के लिए एक छूट दी गई कि सब लोग भगवान शिव की पूजा कर सकेंगे।
जी।
और इवन आपने देखा होगा कई बार बहुत सी पूजाओं में कई जगह स्त्रियों को जाने का विधान नहीं है या नहीं कर पाते, लेकिन शिव पूजन एक ऐसा पूजन है जहां पर हमारी मातृ शक्ति भी जो है आज से नहीं अनादिकाल से जो है भगवान शिव का पूजन कर सकती हैं।
जी। जी।
और जो है भाव के साथ भगवान शिव तुरंत जो है हमारी मनोकामनाओं को भी पूर्ण करने वाले हैं। धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति भगवान शिव की पूजा से होती है।
बिल्कुल।
तो और वहाँ पे जो सबसे बड़ा पूजा में देखिए हम विधान की बात करते हैं, परंपराओं की बात करते हैं, जो शास्त्रीय विधान है वो तो अपनी जगह ठीक है, षोडशोपचार पूजन का विधान है और दूसरा रुद्री पाठ वगैरह या ये सब चीज़ें होती हैं, लेकिन पूजा के लिए जो सबसे पहली शर्त है, हम जो भी करें श्रद्धा से करें, भक्ति से करें और विश्वास के साथ करें।
जी। जी।
अगर श्रद्धा और भक्ति, श्रद्धा भक्ति और विश्वास से हम जो भी पूजन करते हैं वो हमेशा फलित होता है और भगवान शिव हमारी मनोकामनाओं को पूर्ण करते
जी। आचार्य जी, अब हम आते हैं व्रत और पूजन पर, तो किस तरह से व्रत करें और व्रत के क्या नियम हैं?
हैं। जी जी देखिए, व्रत जो है, अगर हम बात श्रावण मास के व्रत की करें, श्रावण मास के व्रत में देखिए सबसे पहले तो जो है हम भगवान उसमें शिव की ही आराधना पूजा की जाती है।
जी। जी।
और चूंकि आज हम बात आज के परिप्रेक्ष्य में करेंगे करेंगे तो मुझे लगता है ज़्यादा उचित रहेगा, क्योंकि जो बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो उस समय के हिसाब से बनाई गई हैं, जब ये सब चीज़ों की रचना की गई है।
बिल्कुल।
तो आज के परिप्रेक्ष्य में एक तो हम लोग अपने जो हमारे पास उपलब्ध समय है उसके अनुसार किसी शिवालय में जाकर के भगवान शिव को एक लोटा जल अर्पित करें, उनको बेलपत्री अर्पित करें और पुष्प अर्पित करें। और इस अर्पण के साथ साथ जैसे अगर आप भगवान शिव को दूध चढ़ाते हैं, ठीक है, आप एक पाव दूध भगवान शिव को अर्पित कर लें, लेकिन अगर आप 10 किलो दूध चढ़ाने की आप स्थिति में हैं तो आप जो 9 किलो और 750 ग्राम दूध है ऐसे जरूरतमंद बच्चों को दे दें जो किसी कारण से जिनको दूध नहीं मिलता है।
जी।
उन मातृ शक्तियों को जो कुपोषण का शिकार रहती हैं, किसी कारण से उनको दूध नहीं मिल पाता है, आप वो दूध उनको दे दें। क्योंकि आप पूजन तो करना ही है, मतलब पूजा में अगर मान लीजिए आप 10 किलो दूध चढ़ाते हैं, कोई निषेध नहीं, आप चढ़ाइए, लेकिन 90 किलो दूध फिर आप जो है अन्य ज़रूरतमंद लोगों को भी वहाँ पे देंगे तो उसका ज़्यादा महत्व है।
जी।
क्योंकि भगवान शिव को तो जो है हम जो परंपरा है उस हिसाब से जितना एक एक पाव भी चढ़ाएंगे वो उसमें बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। और अगर वही चीज़ दूसरी जगह हम लोग प्रसाद रूप में और लोगों को वितरित कर दें तो उसका ज़्यादा महत्व है। ऐसे ही फल चढ़ाने का मतलब है कि हम फल चढ़ाएं, लेकिन उसके साथ साथ जिन लोगों को किसी कारण से फल उपलब्ध नहीं हो पाते उन लोगों को फल वितरित करें।
बिल्कुल।
हम कुछ गरीब कन्याओं के विवाह का संकल्प लें, हम कुछ गरीब बच्चों की पढ़ाई का संकल्प लें, हम उसके अलावा देखिए अपना खाना, अपना कमाना, अपना बनाना, अपने तक सोचना, ये तो पशु पक्षी जानवर भी कर लिया करता है।
जी।
हमें मनुष्य जीवन इसलिए मिला हुआ है कि हम इसके अलावा पहले तो अपने कर्तव्यों का पालन करें, उसके बाद हम कुछ समाज के लिए भी अपनी क्षमता के अनुसार कुछ सेवाएं कर सकें, तो ये मनुष्य जीवन की सार्थकता भी है और ये ज़रूरत भी है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम उसका जो धार्मिक पक्ष है उसको तो करना है, उस पर हम कोई चेंज नहीं कर सकते, जो प्राचीन काल से जो परंपरा बनी आई है उसको करना है, लेकिन उसको लौकिक रूप से हम कैसे समाज के हित में भी कर पाएँ, ये बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल। जी। बहुत अच्छी बात आचार्य जी आपने कही कि मानवता के लिए, जीव जंतुओं के लिए हम सेवा भाव को भी रखें, सेवा करें, तो निश्चित रूप से ये जो चातुर्मास है तभी हमें फल भी प्राप्त होगा।
जी निश्चित।
ये शिवार्चन जब हम भगवान शिव की पूजा करते हैं, ऐसे प्रश्न जो है मन में हर किसी के उठता है कि शिवार्चन मंदिर में करें या घर में करें, इस पर आपकी क्या राय है आचार्य जी?
जी। देखिए, इसमें मैं जो स्पष्ट रूप से बताऊं, अगर मान लीजिए शिवालय ऐसी जगह पे है जहां भीड़ भाड़ नहीं रहती है, शांत शिवालय है, तो मंदिर में करना ज़्यादा उपयुक्त रहेगा।
जी। जी। जी।
लेकिन अब मान लीजिए इतनी भीड़ है शिवालय में जहाँ पे आप पूजा ढंग से कर भी नहीं पा रहे हैं, और जहाँ तक आपने बात शिवार्चन की करी, अगर आप उसको रुद्री पाठ आदि के साथ करेंगे तो उसके लिए एक शांति वातावरण और एक माहौल भी चाहिए होता है।
जी।
तो मेरा तो ये मानना है, आप अगर मान लीजिए बड़े शिवालय हैं या जो बड़े प्रतिष्ठित स्थान हैं, वहाँ पर जाकर के आप एक लोटा जल अर्पित कर दें, भाव के साथ भगवान को प्रणाम करें, जिससे क्योंकि अगर आप वहाँ पे लंबी पूजा करने बैठेंगे आपको भी डिस्टर्ब होगा, दूसरे और भी जो वहाँ पे श्रद्धालु आते हैं उनको भी व्यवधान पैदा होगा। तो अच्छा तरीका ये है कि वहाँ आप एक लोटा जल चढ़ा करके उसके बाद फिर आप बिल्कुल शांति के साथ अपने घर में जो है शिवार्चन करें।
जी।
और हमारी अगर उत्तराखंड के संदर्भ में हम बात करें तो देवभूमि उत्तराखंड में इस पवित्र श्रावण मास में जो पार्थिव पूजन है इसका बड़ा मतलब है।
जी। भगवान शिव का पार्थिव पूजन।
हाँ, शिव के जो मिट्टी के शिवलिंग बनाए जाते हैं उनको इक्कीस, इक्यावन, एक सौ एक, ग्यारह सौ, इक्कीस सौ, इक्यावन सौ, ग्यारह हज़ार, इक्कीस हज़ार, इक्यावन हज़ार, सवा लाख, जितनी जिसकी क्षमता है उसके हिसाब से उनका निर्माण किया जाता है।
जी। जी। जी।
और इनके निर्माण में अधिकांशतः जो है, जो आपने देखा होगा जो दीमक वाली जो मिट्टी है उसको बहुत पवित्र माना जाता है।
जी।
उसके छोटे-छोटे शिवलिंग अंगुष्ठ मात्र का उनका प्रमाण है, उनको बना करके और विधान के साथ उनका पूजन किया जाता है। और ये पूजा जो है विशेषकर जो उत्तराखंड का जो कुमाऊं कुर्मांचल है, कुमाऊं वाला जो अंचल है, अभी जैसे आप जागेश्वर धाम में जाएंगे तो इसमें बहुत बड़े स्केल पे ये पूजा की जाती है।
जी।
और वैसे तो पूरे ही उत्तराखंड में इसका विधान है, लेकिन कुमाऊं मंडल में जो है इस पूजा को बहुत बड़े स्केल पे श्रावण मास में किया जाता है।
जी। जी। आचार्य जी, चातुर्मास में बहुत से मांगलिक मांगलिक जो कार्य हैं, मंगल कार्य हैं, वो नहीं किए जाते हैं, तो ये कौन-कौन से कार्य हैं?
जी। हाँ, देखिए इसमें विवाह है और आपका यज्ञोपवीत संस्कार है।
जी।
इस प्रकार के जो बड़े कुछ कार्य हैं, मुंडन वगैरह हैं, ये नहीं किए जाते हैं।
जो मुंडन कार्य है, चूड़ाकरण। जी। जी।
और उसके अलावा देखिए, अब बच्चा पैदा होगा उसका नामकरण होगा ही होगा, उसको चार महीने तो रोका नहीं जाएगा।
जी।
जन्मदिन किसी का आएगा वो होगा ही होगा, है ना। और उसके अलावा अब आज आज के आजकल है जैसे लोगों का नवनिर्माण के कार्य भी चलते ही हैं।
जी। गृह प्रवेश है।
हाँ, ये लोग सूक्ष्म रूप में लोग करते रहते हैं, लेकिन विशेषकर शादी और आपका यज्ञोपवीत संस्कार, मुंडन आदि, इन कार्यों को जो है इनके मुहूर्त इस समय नहीं होते हैं।
जी। जी।
और जब देव उठनी एकादशी हो जाती है उसके बाद जो है करने की करने का विधान है। हालांकि आजकल अब कुछ लोग नवरात्रों में बीच में आपने देखा होगा उस समय भी शुभ विवाह आदि कर लेते हैं।
जी।
अब वो मैंने कहा कि जैसे बहुत सी चीज़ें उस समय के हिसाब से बनाई गई हैं, अब कुछ अब देशकाल परिस्थितियां हैं तो कुछ परिवर्तन समय के हिसाब से जो है वो आ जाते हैं। लेकिन शास्त्रीय जो तरीका है, जो हमारा वैदिक तरीका है, वैदिक तरीके के से जो है इस चतुर्मास में विवाह आदि निषेध है।
जी। जो मंगल कार्य हैं वो हमें नहीं करने चाहिए, धार्मिक कार्य ज़्यादा करें, व्रत पूजन आदि ज़्यादा करें।
हाँ जी।
सनातन संस्कृति, हमारी जो भारतीय संस्कृति है, उसमें आचार्य जी चातुर्मास का, चौमासे का और ख़ास तौर से सावन का मास है या कुछ विशेष मास इसके अंदर अंतर्गत जो आते हैं उनका काफ़ी विशेष महत्व दिया गया है।
जी।
इसका जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण है इस पर आपने अभी जिक्र भी किया था, तो आपको क्या लगता है वैज्ञानिक तरीके से हम किस तरह से इन महीनों को जोड़ सकते हैं अपनी जीवन शैली के रूप में?
जी। जी देखिए, मैंने अभी आपको बताया, विज्ञान भी भारतीय संस्कृति का एक बहुत छोटा सा अंग है।
जी। जी।
जो हमारी ऋषि मुनि परंपरा है पूर्णतः विज्ञान से भी बहुत आगे पहुंची हुई है। अगर हम उस परंपरा का निर्वहन करें, आपने देखा होगा इस समय भारतीय संस्कृति, संस्कार, रीति रिवाज, परंपराओं का एक स्वर्णिम काल चल रहा है।
जी।
पूरे विश्व में हमारे योग की, हमारे ध्यान की, हमारे आयुर्वेद की, हमारी अध्यात्म की, हमारी साधनाओं की चर्चा है और बड़ी संख्या में, बल्कि जब हम कहीं बाहर जाते हैं या बड़े-बड़े विश्वविद्यालय वगैरह में मुझे जाने का अवसर मिला तो मैंने देखा कि वहाँ पे बड़ी संख्या में विदेशी लोग ऐसे ऐसे विषयों पे शोध कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, जो जहाँ के, जिनके बारे में हमारे बच्चे सोचते भी नहीं हैं, क्योंकि उन लोगों ने देखा, वो सब पश्चिमी जगत में जो लोग रहे और उन्होंने देखा कि भाई ये जो हमारी पैथी है, हमारी जो पद्धति है, कहीं ना कहीं ये पूर्ण नहीं है, उसमें जीवन जीने की पद्धति नहीं छुपी हुई है।
जी। जी।
भारतीय संस्कृति की क्या विशेषता है, हमारी ऋषिमुनि परंपरा की क्या विशेषता है, इसमें जीवन जीने की, आदर्श जीवन जीने की एक पद्धति छुपी हुई है।
जी। बिल्कुल।
इसमें जैसे आपने जो भोगवादी जो परंपरा है उसमें आपने देखा होगा हर चीज की एक लिमिट है, जब तक उसकी प्राप्ति नहीं होती होती है तो तब तक आपका उसके प्रति आकर्षण है, और वो जैसे ही मिल जाता है तो फिर आपका मन और दूसरी जगह भटकने लगता है।
जी।
आपके जब तक, जैसे मान लीजिए आप चाहते मेरे पास कार नहीं है तो कार आ जाती है तो फिर दो तीन दिन में जो है वो सामान्य सी लगने लग जाती है, फिर कोई और नया मॉडल, कोई महंगी गाड़ी के प्रति आपका भाव चले जाएगा। आप सोचते हैं यार दो दो कमरों का मकान कैसे ही बन जाए, और ईश्वर की कृपा से आपकी बहुत अच्छी कोठी भी बन जाती है, लेकिन फिर आपका आकर्षण कुछ और बड़े महल की ओर चला जाएगा।
जी।
यानी जो भौतिक चीज़ें हैं, भौतिक चीज़ों का आकर्षण मिलते ही समाप्त हो जाता है।
जी।
और जो आध्यात्मिक प्रवाह है, देखो हम दो प्रकार की यात्राएं हैं ना, एक तो हम बाह्य जगत की यात्रा करते हैं, जो हम जब आंतरिक जगत की यात्रा करते हैं, जब हम अंतर्मुखी हो जाते हैं तो उसके बाद जो है हमें लगता है कि अभी तक हम जो बाहर के जगत में जो कुछ कर रहे थे ये तो बहुत छोटा है, उसके अलावा बहुत कुछ जो 24 घंटे जो आनंद देने वाली वस्तु है वो हमारे ऋषि मुनियों ने वो अंतर जगत में व्याप्त है।
जी। जी।
इसलिए ये चातुर्मास जो है अपने अंतःकरण को और निर्मल करने का मास है और भीतर की ओर बढ़ने का मास है।
बिल्कुल आचार्य जी, बहुत सुंदर तरीके से आपने बताया। और ये जो चातुर्मास है, व्रत हम करें, भक्ति करें, शुभ कार्य करें और अपने जी, जीवन को संयमित करें।
जी।
आप कार्यक्रम में शामिल हुए, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी धन्यवाद, प्रणाम।
तो दर्शकों, ये था आज का हमारा कार्यक्रम जिसमें हमने चातुर्मास पर बातचीत की। हमें आशा है कि आपको ये कार्यक्रम पसंद आया होगा। इसी के साथ हम आपसे लेते हैं विदा। नमस्कार।